जय हिंद साथियों, अभी हम लोग उपस्थित हैं Exam Tour चैनल पर और आप सबसे बता दें, सभी छात्रों के लिए मैं एक सूचना दे रहा हूं Exam Tour के तरफ से। कुछ अभ्यर्थी कमेंट करते हैं, कुछ अभ्यर्थी मिलते हैं तो अलग करके बात करते हैं। उन सभी अभ्यर्थी को मैं बता दूं, देखिए बात करना, कमेंट कर देना अलग बात है। सुबह छः बजे से आदमी उठता है और Exam Tour चैनल केवल और केवल आप विद्यार्थी के लिए लगा रहता है। सुबह छः बजे से आप देखे होइएगा, रात भी बारह बजे तक गांधी मैदान में Exam Tour चैनल वहाँ से लाइव दिखाता रहा। फिर भी आप लोगों को कमेंट आता है, अब जान दे दिया जाए क्या आप लोगों के लिए, आप ही बताएं, इससे ज़्यादा नहीं हो पा रहा है बच्चे, आप लोग समझ सकते हैं। आधा घंटा आदमी सोएगा भी नहीं तो कुछ नहीं कर सकता। सुबह छः से डेली का ये रूटीन हो चुका है, बारह बजे एक बजे तक आप सबके लिए। तो आप सबसे सहयोग है, आप सबसे उम्मीद है कि कम से कम यदि कुछ बोलें, कुछ कमेंट करें, उससे पहले थोड़ा सा सोच लें, विचार लें कि कौन आपके लिए है, कौन दूसरे के लिए है, कौन क्या है, इस बात को ज़रूर समझें। हम लोगों को बहुत मेहनत पड़ता है, फिर भी पीछे नहीं हटते हैं। आप देखते हैं केवल और केवल आप यूट्यूब से भी देखते हैं कि कितना मेहनत होता है यूट्यूब के लिए, लेकिन व्यूज भी उस तरीक़ा से नहीं जाता है, उस तरीक़ा से सहयोग भी नहीं होता है। केवल आप लोग कमेंट करते हैं, केवल आप लोग आरोप लगाते हैं। तो आरोप लगाने से पहले थोड़ा सा कम से कम देख लिया कीजिए कि कौन आपके हित के लिए है, कौन कैसे क्या काम कर रहा है, इस बात को ज़रूर जानें। चलिए आगे देखते हैं। कोई आ, किसी भी अभ्यर्थी को मेरे बातों से किसी को तकलीफ लगा हो तो मैं उनसे क्षमा चाहता हूँ। और एक बात बता दें, आप आरोप लगाएं, कुछ भी करें, जितना मेरे से हो पाएगा Exam Tour से उतना मैं आप सबके लिए करने को तैयार हूँ। तन समर्पित, मन समर्पित और यह जीवन समर्पित बच्चे आपके लिए। और मैं बता दूँ, जो अभ्यर्थी चोटिल हैं, पटना में है या कहीं है, वो कमेंट करें, मैं उनसे मिलने का प्रयास करूंगा, उनका दुख और दर्द बांटने का मैं प्रयास करूंगा। चलिए आगे आते हैं। तृतीय स्नातक स्तरीय परीक्षा को रद्द करने की मांग के मांग के समर्थन में उतरे सड़क पर। बीएसएससी अभ्यर्थी पर लाठीचार्ज, दो दर्जन घायल। देखिए ये बहुत दुख की बात है। शांतिपूर्ण मार्च था, शांति तरीका से बच्चे अपने डिमांड रख रहे थे। सरकार और आयोग और प्रशासन को इस पर ध्यान देना चाहिए, लेकिन सरकार, आयोग और प्रशासन ध्यान देने के बजाय प्रशासन ने ताबड़तोड़ लाठियां चार्ज कर दी, जो एक बहुत दुखद है। मैं लगातार दिखाया, आप देखे होइएगा, कई दिखाने के दौरान हम लोग पर भी बहुत सारा चो, चोट लगा। चोट कहने का अर्थ हुआ कहीं गिर जा रहे थे, कहीं कूद जा रहे थे, ये सारे चीज़ को लेकर। चलिए यहाँ पे देखते हैं क्या है, कैसे है, समझने का प्रयास करेंगे। देख सकते हैं ये भीड़ अभी बैठी ही नहीं थी डाक बंगला चौराहा पर कि इन लोगों को लगातार लाठियाँ बरसाया गया। ऐसा लगा कि कोई अपराधी इनको मिल गया, उस अपराध को ये लोग वहाँ पे अंजाम दे रहे थे। इस तरीका से यदि बिहार में हो, जो अपराधी हैं उन पर, तो अपराध का जो ग्राफ है वह उठ रहा है, वह नीचे चला जाएगा, वह डाउन चला जाएगा। लेकिन अपराधी तो अब मलाई मारते हैं और जिनको ये सब नहीं होना चाहिए, जो देश और बिहार के भविष्य है उन पर लाठियाँ बरसाना ये कदापि उचित नहीं है। इसको मैं कड़ी से कड़ी निंदा करता हूँ। आयोग और सरकार अभी भी इसको लेकर ध्यान दें और अविलंब जितना जल्द हो जाए अभ्यर्थियों की मांग को माने और एग्जाम को तीनों शिफ्ट का कैंसिल करें और जांच अपना जितना कराना है कराते रहें। चलिए देखिए, बीएसएससी तृतीय स्नातक स्तरीय परीक्षा के सभी चरणों की रद्द परीक्षा रद्द करने की मांग को लेकर बुधवार को अभ्यर्थी सड़क पर उतरे। इस दौरान कुछ आंदोलनकारी अभ्यर्थी ने मजिस्ट्रेट के साथ धक्का मुक्की की, कुछ ने बैरिकेडिंग तोड़ दी। पुलिस ने समझाने की कोशिश की, अभ्यर्थी नहीं माने तो पुलिस ने लाठीचार्ज कर दी। इसके बाद भगदड़ मच गई। देखिए लाइव था, फुटेज है, सब कुछ है, देखना चाहिए ये लिखने से पहले। चलिए आगे, कोई बात नहीं, आपको जो मिला होगा वही ना आप संदेश दीजिएगा। चलिए आगे देते हैं। पुलिस ने 100 मीटर से अधिक दूरी तक अभ्यर्थी को खदेड़ा। लाठीचार्ज से दर्जनों अभ्यर्थी घायल हुए। इसमें सदानंद, आकाश, रवि, परवीन, अमित, दिलीप, मनीष यादव आदि को गंभीर चोटें आई हैं। इसका इलाज गर्द, गर्दनीबाग व निजी अस्पतालों में कराया गया। आंदोलन में शामिल पांच छात्रों पर नामजद सहित एक हजार अज्ञात आंदोलनकारी पर प्राथमिकी दर्ज की गई। कोतवाली थाना प्रभारी संजीव कुमार ने बताया कि आंदोलनकारी अभ्यर्थी ने मजिस्ट्रेट के साथ धक्का मुक्की करने की की अभद्र व्यवहार भी किया। पटना सदर मजिस्ट्रेट आदित्य विक्रम ने आंदोलनकारी छात्र अनूप कुमार, दीपक कुमार, सोनू कुमार, चंद्रमौली कुमार और पुरुषोत्तम पर नामजद प्राथमिकी दर्ज कराई है। पुलिस प्रशासन का कहना है कि छात्र तय रूट से अलग प्रदर्शन कर, करते जा रहे थे, नहीं माने तो प्रशासन को इन्हें रोकने के लिए हल्का बल प्रयोग करना पड़ा। इधर लाठीचार्ज के बाद आक्रोश अभ्यर्थी पाँच घंटे से अधिक समय तक गांधी मैदान की गांधी मूर्ति के पास धरना पर बैठे रहे। सभी अभ्यर्थी परीक्षा को रद्द करने की मांग पर अड़े थे। आंदोलनकारी नेतृत्व कर्ता छात्र नेता दिलीप कुमार, मनीष यादव आदि अभ्यर्थी अभ्यर्थी कर रहे आंदोलन का नेतृत्व कर रहे थे। छात्रों को पटना विविध से मुसल्लहपुर हाट, डाक बाकरगंज होते हुए कारगिल चौक, गांधी मैदान होते हुए जेपी गोलंबर तक जाना था, पर छात्रों ने पुलिस के निर्धारित रूट को नहीं माना और एग्जीबिशन रोड होकर छात्र डाक बंगला जाने लगे। अब यहाँ पे देखिए क्या है, तीनों पाली की परीक्षा रद्द की जाए भाकपा माले, यानी माले के द्वारा बोला गया है। माले अभी वर्तमान समय में सरकार के साथ है, सरकार ये लोग मिल के चला रहे हैं, लेकिन आप देखिएगा हर एक समय ये लोग का डिमांड है अभ्यर्थी के साथ है। तो यहाँ पे देखें।
भाकपा माले के राज्य सचिव कुणाल ने बीएसएससी अभ्यर्थी पर लाठीचार्ज की निंदा की, साथ ही कहा कि सरकार को अभ्यर्थी की बात सुननी चाहिए, पर वह दमन का रास्ता अपना रही है, यह जायज़ नहीं है। भाकपा माले बीएसएससी में हुई धांधली को लेकर तीनों पालियों की परीक्षा रद्द करने व नए सिरे से पारदर्शी तरीका से एग्जाम कराने की मांग करता है या समर्थन करता है, ये इन लोगों का कहना है। आप देख सकते हैं भाकपा माले अभी वर्तमान समय में महागठबंधन के सरकार में सहयोगी दल है, लेकिन ये इनका कहना है। तो आप देखें क्या है कैसे है। सबसे पहले बता दें सभी अभ्यर्थी को कि आप सब अपने पढ़ाई को जारी रखें, पढ़ाई न रोकें, मेहनत करते रहें, आपके साथ न्याय जरूर होगा। अब ये देख सकते हैं लगातार अभ्यर्थी का जो अंदर से क्षमता है वह बढ़ते जा रहा है। चूँकि किसी भी शांतिपूर्ण तरीका से आंदोलन को यदि कोई उस पर लाठी बरसाए तो अच्छा नहीं लगता है। आगे बने रहिए Exam Tour पर, पल पल की अपडेट आपको लाइव और रिकॉर्डेड वीडियो के माध्यम से दिया जाएगा। तो मैं सभी से कहूँगा कि आप लोग ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लोगों में थोड़ा सा शेयर कर दें ताकि विद्यार्थी जुड़ जाएं और लाभ उठाएं। जय हिंद, जय भारत, जय युवा।